प्रदेश की खबरों में मैं भाकिष्टि आपका स्वाखत करते हूँ बढ़ते हैं खबरों क्यों और कलाकार वह होते हैं जो खुद दुखी रहकर दुसरों को मनरंच कराते हैं परंतु कब तक इस कोरुणा ने कितने कलाकार को हम लोगों के पेट से जुदा करते हैं इसमें कुछ कलाकार अगर बच के हैं तो वह काफी दैन यह स्थिति में आ चुकी है वैश्विक महामारी कोरुणा ने अच्छे अच्छे लोगों को आर्थिक वह मांसिक स्थिति को हिला कर दग दिया हैं चाहे वह फुटबात विक्रिता हो प्रावेट शिक्षक हो वकील हो व्यापारी हो चाहे वह कलाकार हो इस वैश्विक महामारी ने सभी की आर्थिक कमर को तोड़ कर दग दिया है कलाकार छोटी हो या पड़े सभी की स्थिति दैन यह हो गई है इत्ती बड़ी फिल्म इंडस्री वो भी चर्मरासी कई है इस वैश्विक महामारी ने सभी को घरों में कैद कर दिया है सरकार कलाक और चौप चौराहे पर गुमते पिरते बासरी बजाती दिखा उनके हाथों में बासरी का गुच्छा था परन्तु उनकी आखे नमती और उनका चेरा बहुत कुछ बयाक कर रहा था उनसे पूछे जाने पर वह कलाकार अपना दर्द कुछ इस प्रकार बयाक करते वह दिखा उनका कहना था कि हम लोग लगबत अठ्रा महीनि से घर पर कह थे इस कुरोना कालने हम लोगों को काफी शयती पौचा है हम लोगों का विफजाए कलाकारी है मैं पासरी बचाता हूँ और पासरी बना कर विक्री करता हूँ जिस से मैं आपनी और अपनी परिवार का जीवन यापन करता हूँ मेरा पुछतेनी पेशा बासुरी पचाना और बासुरी पना कर पेशनाई है अब अठा मैने से मेरा व्यवसाय जुबन पड़ावा है कैसे मैं अपने परिपार का गुजर बसर करू यह बहुत बड़ा पिश्य है आज के समय पे बच्चे चानिस खिलोने से जाता किलते हैं लेकिन बासुरी नहीं खरीदा चाते बोलते बोलते उस कलाकार की आखी पर आई और वहार रोने लग्या फिर उसने कहा की परिपार चलाने के लिए मझे इस वैश्विक महमारी कुरोना से लटते वे आज घर से सड़क पर निकलना पड़ा लेकिन सरकार से गोहार लगाओ तुल लगाओ कैसे उनकी आखों में इस कोरोना की दंश का दर चला करा था वहां बोलते बोलते फपक फपक कर रूप पड़ता था यह कहानी एक बासुरी बचाने पाले उसका लाकार की है जिसका नाम दाउच शाह जो चत्रा पंचाद जिला अर्या का रहन बिल्कुल थंडा पड़ गया है अब देखना है कि सकार इस पर क्या सुथ लेती है अभी तो एक दाव चाहार सड़क पर नजर आ है ना चाने कितने ऐसे दाव शाह कोरोना की कहर को जेल रहे होंगी अब लोग दोन तुटा हाथ निकले है तो उपर वालों को भरोशा है दो बखत की रोटी तो उपर वाला जरूर रखी देगा और जगर कोई हम डर्द आईसे आद्मी मिल जाते है तो बासुरी भी सुन लेते हैं बासुरी जगर देते हैं तो सब्सक्राइब दूसर चार्स रूप्या तो खेरूलों के लिए आम बात और सर देखिए कलेकार का इस तो कोई हिसाब लगा नहीं सका अना उसकी कोई कीमत का सकाइश की तलमोल बात है मिथे आप लोग कैसे आत्मी कभी बैठते हैं हम लोग को भी छुबर मिलता है लेखे कलेकार अपका दर मिलें जगर कलेकार जगर को इचीज जगर बजा रहे जगर गारे है जो कलेकार का जगर स्वागत कर रहे हैं और उवे सुझ dunno eh तो कलेकार से उसका भी सम्मान नहीं क्योंकि वह उँसका देख लेकर के कह रहे हैं कि बहुत अच्छां पहले इसले करके दोनों का मिलती होती है दोनों काई से में हीरो के साथे साथ आपको गाने का बोल लेकर हम आ रहे हैं एक दूजे फिलिम से बहुत अच्छी यह गाना है कर देखें कितना अच्छा काना ही फिरी चाप तूलीम सुनिया का मेजिर जो होना ही को आपको आना जो है आप दूजे का कि अ कि अ कि अ किया हूं कर दो अमर्जित सेंग के रिपूर्ट आज नुर्पूर के टपल गाव में राश्टिय हिंदू शक्ति संगटन के दिली प्रदेश अतिश्य आरेस पाली ने मंदिर निर्मान के लिए अपने शुब हातों से अपने संगटन के कारी करताओं वसदस्यों के साथ जाकर बूमी पूज देत रहे मंदिर पूजन के लिए मंदर तयार क्याद बजन किर्दन का आईजिन क्या पुरा पातावरन भगवान के जैकारों से श्रत्ध मई हो गया है कुछ रदद के लिए दोबारा पाच अकश को हमारी देश के प्रधान मतिर नरेन रबोति वारा राम मंतिर शीलाने न ना निकलने तेरी बड़िजे ना बजाने को लेकर विवार में आया नुर्पुर का डपल काओ आज भक्ति मैं नजर आ रहा था गाउ में किसी त्योहार से कम नजारा नहीं लग रहा था ऐसा प्रतित हो रहा था जैसे आज दिवाली हो और भगवान श्री राम अपनी पुद्वारा बताया क्या था कि यहां मंतिर नहीं बनाने दिगे तो उनको कहना चाहता हूँ कि मंतिर भी बने का और पुझा पाट भी होगी क्योंकि यहां हिंदु राष्ट है और कोई भी हमारी आस्ता को चुनती दीका तो हम भी उसी बराबर जवाब देंगे ऐसे देदी यह 50 लाख देदी ओव लगबात है पर मैं देख रहा हूँ कि हिंदु अस्तान 70 साल अजाद होने के बाद भी अगर गाओं में आप आखे देखो इन बच्चों की हाले देखो इन बजूर्गों की हाले देखो आप कोगे कि मुल्ग यादा यह गाओं यादा 400 साल पराना गाओं जो मंदा लगत लिया है और इस गाओं की हाले देखो आप बच्चों की हाले देखो नहीं पढ़ रहा होगा इन में छोड़ी बच्चे में देख रहा हूँ पढ़ाई वाले बच्चे नहीं लग रहा है तो कैसा आपको गाउन लगा क्या क्या इस्तिति इसमें देखने को मिली कमिया उस्ट्राइम तो देखो महौल खराब था सारी दिवारों पर लिखा हुआ यह मु हिंदू है इनकी हालत सुदारनी पड़ेगी इस लाइक बने के इस मंदर को भी समाड़े अपने बच्चों को अच्छा लाइक पढ़ाए लखाए अच्छा इनको करें मुझे नहीं लग रहा पर आयता कि बच्चे स्कूल होगा यहां पे इनका जाते होंगे बहुत हालत ख सब्सक्राबर रविंदर जी आप इनके साथ आया यहां चाहिए देखिए जो मुद्दा चलना था हमें जैसे भी प्रिंट मीडिया और न्यूज के सारे से मालूम पड़ी तो हमारे अध्यक जी से कब मुझे फोन आया कैसे बात है आपने सुनाय कुछ मैंने हां जी हमने भ जोगा वो करना है क्या आदेश यह है कि वहां चलना है और इस मसले को समात करना है चाये टन जाए मन जाएGa कुछ भी जैए और हम उसके लिए प्रसासन था प्रसासन भी उस हमारे दल को और एकत्र होने की जो तरीका था हमारा उसको देखके प्रसासन के भी हाथ पाओं फूले यहां पे और उन्होंने तुरंट कारवाई करी और यहां जो लोग थे उन्हें अरेश्ट भी किया गया है मुझे जैसे प्रदान जी से पड़ा है अरेश्ट भी किया गया और उस दिन से माहुल यहां पे बिल्कुल ठीक है आपकी टीम पूरी आई है यहां और अतिकी नीव रखती है क्या कहते हैं बहुत ज्यादा खुसी है मंगलबार का दिन है हनुमान जी का दिन है जिनका नाम लेने से सारे कारें संपूर ह हो जाते हैं हम हिंदू का यह मानना है तो आज के दिन को यह चुना गया है और बहुत कृपा भगवान की है जो उन्होंने हमें यहां आने का अबसर दिया हम कुछ भी नहीं है हम एक इंसाने सीन की तरह लेकिन हम जागरत इंसान है और हमारा काम है इनको जागरत करना पहली और बीच बीच में आते रहेंगे हम एक बार आने वालों में थी नहीं है कि इसका यही है कि यहां बहुत अच्छा भब्यमंद्र बनेगा और गाम के जो भी हिंदू लोग है वो अपने में बहुत सत्रक हुए हैं और यहां एक संग्धन बना है संग्धन मजूशी से चलेगा और हमको contribute ऑर से जो दान मिल रहा है सब जो लोग आएं दान के लिए वो दान मी मिलेगा और यहीं भब्यमंद्र बनेगा शंग्धन के लिए मैं यही कहना चांग माँ शंग्धन अपना पूरा दान करें जो कि मंद्र के लिए जैसे ये मंद्र बने बिस्यंद नियूस के लिए दिल से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट बेकी चात्रा दीपा की दबंगों की छड़कान से परिशान और आहत होकर आत्मःत्या का मामला मुक्योमंत्री की पास पहुचा है मौबा की चरकारी विधायक ने मुख्यों मंत्री के सच्च को कारिवाई के लिए पत्र सुपा है आरुप्यों सहीद जिलिक की कप्तान नरिनर सिंग सहीद सियो और ठाना प्रभारी पर भी कारिवाई की मांग की है सतापक्ष की विधायक ने हमिरपुर जनपत की कानुन विवस्ता की पोल खोली है चरकारी विधायक ब्रजभुशन राजपूत ने सियम डिप्टी सियम वपलिस महानिदेशक को पत्र देकर कारीवाय की मांग उठाए है बिसेंद न्यूज के लिए हमिरपुर से रमकान विश्वकर्मा की रिपूट प्रतापगड में एबीबी न्यूज गंगा चानल के जिला सवात दाता सुलप श्रिवास्तों की संदीख नब मौत की उच्छ सरियत जांच कराए जाने प्रतापगड चिली में एबीबी न्यूज कंगा चानल के जिला संबात दाता सुलप श्रिवास्तों तेरा चुन को लाल गंच शेट्र मी बरामत हुई अविद असला पाक्टरी का पुलिस वारा खुला साके जाने की घटना की कवरेज करनी कह थी वापस लोट्टे समय सुक्पान नगर से कट्रा मेदनी गंच चौराह की पीच महकरनी गाव के समीब सीद इट भट्टी की पास रात करीब साड़ी दस बची घायल अवस्ता में मिली अवचार के लिए उन्हें जिला अस्पताल पहुचा आगया जहार डॉक्टर उन्हें उन्हें मृत खोशित का दिया सुलब श्रिवास्तों ने दो तीन पहले शराब माफियाओं से संभरित खबर चलाने पर अपनी जान माल के खत्री की संभावना को जताती वी आईजी प्रयाग राजव पुलिस अधिक्षक प्रतापकर को प्रातन पत्र देकर सुरक्षा की गहार लगाए थी लेकिन पुलिस ने इस पर कोई ध्यान दी दिया जिसके चलते यह घटना कारीद हुई है यूपे जनरलिस असुशेशन के जिला महमंत्री इंडर नारायन तीवारी ने शोक वैक्त करते भी इस घटना की कड़ी शब्दों में निंदा करते भी उच्छस्दय जाच कराने की मांग की है संगटन के संदक्षन ने अधिकारियों के इस कृत्य को कायराना करा दिया है कहा कि उपचा सुल्तान पूर इकाई पिड़ेक परिजनों को एक करोड रुपया मौजा राशिती जाने और शिक्र पत्रकार सुरक्षा कानुन लागू की जाने की मांग करती है ग्यापन लेने के उपरांद जलानी कारी रवेश कोपतानी देवंगत आत्मा की शान्ती के लिए पत्रकारों के साथ दो मिनिट का मौट रखकर विरमर श्रद्धान चरे दी कत्र हो करके आज एक ग्यापन दिया है जिलाधिकारी के माध्यम से की प्रदेश के मुख्या मुख्यमंत्री तक पहुचे और उसमें मांग की गई है कि पत्रकार सुरक्षा कानून बनाया जाए सुलब शिरवास्तों के परिवर जनों को जो उनको 50 लाग रुपए की राश परिवार में परिवार में नौकरी दिजै और नियाईक जाघ की मांग की गई क्यूए तो आज यूपी जनलिस्ट एस उसेशन इस बात को पूरी पुकता तरीके से इस बात को मांग करता है कि अगर यह बाते हमारी नहीं मांगी गई तो पत्रकार सुरच्छा कानून के ल कुछ दबंग लोगों ने बेश सारी के रात्र में उनके घर में खुश कर अधिवक्ता के परिचनों के साथ मार पिट का दी। पुलिस द्वारा आश्वा संत्या क्या है कि जल्दी आभियोक्तों की गिरफतारी कर जेल फेश दिया जाएगा। नितिश वर्मा आडवकेट सोनी ने कहा कि अधिवक्ता ही है जो समाज में नया दिलाने करे एक महत्व पुर्ण भुमिकानी बाती है। इस तरीके की आधिवक्ता के साथ घटना घटित होना बहुती निंदा पुना घटना है। इस घटना की हांखोर निंदा करते है। नितिश वर्मा आडवकेट पूर्व अधिवक्ता के साथ इपक कुमार जी आडवकेट के साथ टीचर्स कलोनी हापुर में 20 तारीको रातरी साड़े नो बजे। कुछ दमंग लोगों ने घर में घुषका मार पीट की। वह बहुती निंदन पुन घटना है और मैं इस घटना की बहुत निंदा करता हूँ। अधिवक्ता समाज में इस घटना को लेकर बहुती आक्रोश है और बुस्ता है। अधिवक्ता की तहरीर पर पुलिस ने मुकतमा 307 में मुकतमा दर्ज कर लिया गया है। और पुलिस द्वारा ये आसवाशन देया गया है कि जल्द ही अभ्यूक्तों को गिरफतार का जेल बेज़ दिया जायाएगा। और समाज में इस तरीके की भविश्य में अधिवक्ता साती की साथ घटना ने घटित हो। इसी तरीके का आसवाशन हमें पुलिस द्वारा मिला है लेकिन अधिवक्ता समाज जो नियाय दिलाने के लिए एक महतूर कड़ी माना गया है। अगर समाज में इस अधिवक्ता के लिए इस तरीके की निंदा होगी तो ये बहुत ही निंदन पूर्टना है। करनोट में नगर के नात्री को महिलाओ चात्राओ चात्रों के साथ कॉंग्रेस परिपार जनोत वरा एक ग्यापन करनोट सेथ उक्तविद्याले कई बश्यों से संचालित हो रहा था। नगर के नाखी को चात्राओ द्वारा आज तक कोई मांग नहीं की गई के नविन भवन बनाया चाए। लेकिन 3 जून 2021 को जिला शिक्षाथी कारी देवास का आदेश शाला स्तानंतर जारी होता है जिसके बाद करनोट में विरुत प्रारह हो जाता है। ग्यापन के माथन से मांग की गई है कि उक्तिशाला भवन बच्चियों के लिए उन्यता सुरक्षित है। उक्तिशाला भवन परिसर में 3 बारी का छात्रवास है जिन में 200 बारी का आए रहती है। उक्तिशाला भवन में नवीन भवन निर्मान ही तु परियापत जगा है। उक्तिशाला की पास में ही पुलिस थाना, हॉस्पिटल, तैसिल, SDM कारेले होने से सुरक्षित है। उक्तिशाला का परिसर बहुत सुंदर है वा इसके निर्मान में शिक्षकों का छात्राव का एवं जन प्रतिनिद्यों के साथ शासन का पहुत बड़ा योगतान रहा है। अंत उक्तिशाला इसी परिसर में संचारित करनी ही तू। मत्यप्रतिश शासन के इस गुल शिक्षावी भाग को निदेशित क्या जाए। बच्चेयों के लिए बहुत पास रहेगा वो अकेले आज आ सकते हैं बस टेंट पासे कहीं और से भी आते तो बस से उतरके पर स्कूल में जा सकते हैं बहुत छोड़े बच्चेया पढ़ना ही छोड़ देंगे क्योंकि स्कूल इतनी दूर रहेगा उनको तो वो जाई नही होंगे लेकिन फिर उनके ममी बाबा कहेंगे कि नहीं बहुत दूर है हम लोग के पास टाइम नहीं हम आज आनी सकते तुम कुछ लेने छोड़ने के लिए तो अपना स्कूल चोड़ देंगे बहुत सब्सक्राइब क्या मांगती है और किस बात को लेगे कापन दियाज देखिए करनोद नगर का सब्सक्राइब को पुराना साइश की हाई सेकंडी स्कूल की जो पुरानी मारत है करना चाला कि उसको इसको करने का आज तीजन को जला सिक्षा दिकारी देवास के दोरा जारे की जाते हैं कि हा की चार जून को पाच जून को तो हम लोगों ने ततकाल गाउं के लोगों से चर्चा करी सबहु लोग इस बास चांतुश्त की विद्धालाइद जिस परीसर में चल रहा है उसी परीसर में चलना चाहिए को कि उस परीसर में स्रक्षित महसुस नहीं करते हैं और जहां तक बच्चियों के सवाल है बच्चियां सोरक्षित तभी रह पाएंगी जब उनको माहुल इस प्रकार का मिले कि यहां पर हमें क्यों खत्रा नहीं है तो यहां पर पुरे नगर के लोगों से हमने घस्ताइक सर्टक्षरब्यान चालों किया था यह पांग्रेस एने स्वाए के ब देशित करें कि जहां पर गाओं के लोगों की मांगे स्कुल वहीं पर संचालिज होने दिया जाए नवीन परिसर का उपयोग हो सकता है विदायक जी शाष्यान इस बारे में बिचार करें नगर के लोगों शर्चा करें बहुत सारी उपयोग उस्वहन का हो सकता इसी बात वरतमान में जहां पर ही शिकटिश लग रहा ईस परिशर में बहुत स्थान है यहां पर भोल्ट सकता है कुछ शक्यदार इंजिनरों कहना है वो जब वह बन पाएगा तो हमारे नुबहाने दो जमीन उपलफ्द है उसके इस अनुसार भी डिजाइन बनाय जा सकता है और इ प्रतिश्की खबरों में फिला लिता ही अनिक खबरों से हम आपको योही डूपरू करवाते रहेंगे देखते रहेंगे बेसियन नियूज नमस्कार यॅज रहेंगे वोहीत रही काया आपको यूचार घटहरू सनलुछ रहेंगे अनिक खबरूस्कार